सो Hello Everyone, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हो कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए कुछ ऐसे बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर के आई हूँ जो स्नातक कक्षाओं में होने वाले राष्ट्र गौरव के प्रश्न पत्र में अक्सर पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर बताए गए क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इस तरीके के क्वेश्चन अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आते हैं, तो इसलिए आप सब वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, अगर इसी तरीके के और भी प्रश्नों के विषय में आप जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं बहुविकल्पीय प्रश्नों के विषय में। हमारा पहला प्रश्न यह है कि दस पुरुषम राज्य का उल्लेख किस में मिलता है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन शतपथ ब्राह्मण में, ऑप्शन नंबर टू ऐतरेय ब्राह्मण में, ऑप्शन नंबर थ्री मत्स्य पुराण में, ऑप्शन नंबर फोर विष्णु पुराण में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन शतपथ ब्राह्मण में। दस पुरुषम राज्य का उल्लेख शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भक्ति आंदोलन का उदय कहाँ हुआ था? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन उत्तर भारत में, ऑप्शन नंबर टू दक्षिण भारत में, ऑप्शन नंबर थ्री महाराष्ट्र में, ऑप्शन नंबर फोर गुजरात में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू दक्षिण भारत में। भक्ति आंदोलन का उदय दक्षिण भारत में हुआ था। हमारा अगला प्रश्न यह है कि बौद्ध धर्म की दो शाखाएं कौन सी थीं? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन महायान तथा हीनयान, ऑप्शन नंबर टू ज्योतिष तथा दर्शन, ऑप्शन नंबर थ्री वेद तथा पुराण, ऑप्शन नंबर फोर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन महायान तथा हीनयान। बौद्ध धर्म की दो शाखाएं महायान तथा हीनयान थीं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि तक्षशिला के नामकरण का आधार क्या है? मतलब तक्षशिला का नाम किसके आधार पर पड़ा है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन राजा दक्षपति के नाम पर, ऑप्शन नंबर टू एक पहाड़ी के नाम पर, ऑप्शन नंबर थ्री त्रिफला की ठंडी तक्षिका के नाम पर, ऑप्शन नंबर फोर राम के भाई भरत के पुत्र तक्ष के नाम पर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर राम के भाई भरत के पुत्र तक्ष के नाम पर। राम के भाई भरत के पुत्र का नाम तक्ष था और उन्हीं के नाम पर तक्षशिला नाम इसका रखा गया था। हमारा अगला प्रश्न यह है कि इनमें से कौन त्रिपिटक में शामिल नहीं है? आपके ऑप्शंस हैं option number one Sutta Pitaka, option number two Vinaya Pitaka, option number three Abhidhamma Pitaka, option number four Jataka. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर जातक। जातक कथाएं त्रिपिटक में शामिल नहीं हैं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि वेणी संहार के रचयिता कौन थे?
आपके ऑप्शंस हैं option number one Bhadra Narayan, option number two Dandi, option number three Vaman, option number four Ruyyaka. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन भद्र नारायण। वेणी संहार के रचयिता भद्र नारायण हैं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि संस्कार शब्द का अर्थ क्या है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन शुद्धिकरण, ऑप्शन नंबर टू सरलीकरण, ऑप्शन नंबर थ्री वन व टू दोनों, ऑप्शन नंबर फोर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन शुद्धिकरण। संस्कार शब्द का अर्थ शुद्धिकरण है। निम्नलिखित संस्कारों में से जीवन का अंतिम संस्कार कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन समावर्तन, ऑप्शन नंबर टू विवाह, ऑप्शन नंबर थ्री अंत्येष्टि, ऑप्शन नंबर फोर निष्क्रमण। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री अंत्येष्टि। जीवन का अंतिम संस्कार अंत्येष्टि संस्कार है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि जैन ग्रंथों की रचना किस भाषा में की गई है? आपके ऑप्शंस हैं option number one Pali, option number two Prakrit, option number three Sanskrit, option number four Kharosthi. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू प्राकृत। जैन ग्रंथों की रचना प्राकृत भाषा में की गई है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि गीता में कुल कितने अध्याय हैं? आपके ऑप्शंस हैं option number one sixteen, option number two ten, option number three fourteen, option number four eighteen. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर एटीन। गीता में कुल अट्ठारह अध्याय हैं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भारतीय दर्शन का मूल स्रोत क्या है? आपके ऑप्शंस हैं option number one Mahabharata, option number two Ramayana, option number three Veda, option number four उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री वेद। भारतीय दर्शन का मूल स्रोत वेद है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि कौरव पांडवों का इतिहास वर्णित है, अर्थात किस ग्रंथ में वर्णित है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन रामायण में, ऑप्शन नंबर टू महाभारत में, ऑप्शन नंबर थ्री दोनों में, ऑप्शन नंबर फोर दोनों में से किसी में भी नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू महाभारत में। कौरवों और पांडवों का इतिहास महाभारत में वर्णित है। फ्रेंड्स, ये थी जानकारी कुछ बहुविकल्पीय प्रश्नों के विषय में। उम्मीद करते हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए topic के साथ।